Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. काफ़ी समय के बाद उत्तर प्रदेश में नए शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई खबर निकल कर आई है। सीएम की समीक्षा बैठक हुई है और यहाँ पर सीएम ने ये कहा है कि जो भी पद रिक्त हैं उत्तर प्रदेश के अलग अलग विभागों में उसे भरा जाए। इसके बाद एक्शन देखने को मिल रहा है और बताया गया है कहाँ कहाँ पर कौन कौन से पद रिक्त हैं। सबसे पहले बेसिक यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती के इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं, ऐसी अपडेट आई है। खंड शिक्षा अधिकारी बीईओ के चौंतीस, कनिष्ठ सहायक के आठ सौ पचहत्तर, परिचालक के तीन हज़ार नौ सौ उन्नीस, ये तमाम पद हैं। समूह क, ख, ग समेत लाखों पद उत्तर प्रदेश में रिक्त हैं। तो सीएम का ये आदेश आया है, देखते हैं कब तक जो भर्ती बोर्ड है वो इस पर एक्शन लेते हैं, कब तक अधियाचन प्राप्त होता है, कब तक इन पदों पर विज्ञापन जारी होता है। क्योंकि न्यूज़पेपर में तो खबरें बहुत देख ली हमने, बहुत आपने यूट्यूब पर वीडियोस देख लिए, अब विज्ञापन का समय है। यदि अभी भी विज्ञापन नहीं आता है तो आप मान कर चलिए कि प्राथमिक हो या TGT PGT हो या एलटी ग्रेड हो, ये अब काफ़ी डिले हो जाएगा। लोकसभा चुनाव से पहले जो भर्ती आ गई तो आ गई, नहीं तो फिर इंतज़ार लंबा करना पड़ेगा, आचार संहिता वगैरह लग जाएगी, फिर चुनाव के जस्ट बाद आपको पता ही है कुछ होता नहीं है। इसी बीच दोस्तों जो सीएम की समीक्षा बैठक समाप्त हुई, इसके बाद माध्यमिक शिक्षा विभाग से काफ़ी अच्छी अपडेट है, अधियाचन को लेकर अपडेट आई है, रिक्त पदों का ब्यौरा जारी हुआ है। यहाँ पर कितने पद रिक्त हैं ये हम जानते हैं। तो बात करें मेनली हम लोग शिक्षक भर्तियों की, तो प्राथमिक में बताया मैंने इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। और ये जो डेटा जारी हुआ है इसमें बताया गया है कि प्रधानाध्यापक, प्रवक्ता और सहायक अध्यापक राजकीय माध्यमिक विद्यालय यानी LT Grade जैसे प्रवक्ता वगैरह के दस हज़ार छः सौ इकतीस पद रिक्त हैं। भर्ती ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से होती है, आपको पता ही है, ये यहाँ पर पद रिक्त हैं। सहायता प्राप्त यानी कि एडेड माध्यमिक विद्यालय TGT PGT की बात हो रही है, और लिपिक तीनों को जोड़कर अट्ठाईस हज़ार सात सौ इक्यानवे पद, और ये भर्ती होगी नए आयोग से, शिक्षा सेवा चयन आयोग, ठीक है, TGT PGT शिक्षा सेवा चयन आयोग, और जो लिपिक की भर्ती है ये यूपी ट्रिपल एस सी। संस्था प्रधान के भी अच्छे खासे पद रिक्त हैं और ये भी सहायता प्राप्त संस्कृत विद्यालय की बात हो रही है, और ये मानदेय के आधार पर नियुक्ति की जाएगी। तो मेनली यहाँ पर बात करें इकतालीस हज़ार से अधिक पद हैं राजकीय और एडेड माध्यमिक विद्यालय में। सरकार चाहे तो इन पदों को भर सकती है। जिस प्रकार से बिहार में लगातार शिक्षक भर्तियां आ रही हैं, सरकार के ऊपर ज़रूर इसका प्रेशर पड़ा है। एक विज्ञापन आया, उसकी परीक्षा हुई, ज्वाइनिंग होने जा रही है, अगले विज्ञापन की तैयारी शुरू हो गई है, वो भी बड़ी बड़ी लाख लाख पदों पर विज्ञापन। और उत्तर प्रदेश में सूखा सा पड़ गया है भर्तियों के लिए।
तो पदों की कमी नहीं है, बस मंशा होनी चाहिए। और यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो सह जिला विद्यालय निरीक्षक, ठीक है, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जो भर्तियाँ पीसीएस के जरिए होती हैं, इसके भी काफ़ी अच्छे खासे पद हैं और इन पदों पर सरकार को भर्ती करने की ज़रूरत है। अधियाचन की कार्रवाई बताया जा रहा है कि गतिमान है, अभी अधियाचन प्राप्त नहीं हुआ है। सरकार ने यदि चाहा तो सब कुछ हो जाएगा, आपको बयान देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि भर्तियों को पूरा किया जाए, एक आदेश होगा, सब कुछ हो जाना है। फिलहाल चलिए कम से कम कुछ कार्रवाई देखने को मिल रही है। आगे जो भी अपडेट्स, जो भी सूचनाएं मिलेंगी आपको जानकारी जरूर दिया जाएगा। सबसे पहले तो नए आयोग के गठन की कार्रवाई पूरा करने की आवश्यकता है, क्योंकि वहीं से TGT PGT की परीक्षा होनी है पुरानी वाली 2022 की, वहीं से नया TGT PGT का विज्ञापन निकलना है, नए आयोग से ही यूपी टेट का विज्ञापन होना है। यूपी टेट की परीक्षा जब हो जाएगी तो ही प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी। तो नए आयोग पर भी काफ़ी सारी चीज़ें डिपेंड हैं। वहीं पर LT Grade की बात करें तो ये भर्ती तो यूपीपीएससी से होनी है, यूपीपीएससी काम कर ही रहा है, लगातार भर्तियां आ रही हैं। एपीएस की भर्ती आपने देखा, पीसीएस वगैरह का अगले महीने आरओ आरओ का आ जाएगा, लेकिन LT Grade की भर्ती नहीं आ रही है। शिक्षक भर्ती का इंतज़ार जो छात्र कर रहे हैं उन्हें अभी और इंतज़ार करना पड़ सकता है, क्योंकि शिक्षक भर्तियों में पद अच्छे खासे होते हैं। यहाँ पर कंपटीशन अन्य जगहों की तुलना में ज़रूर कम होता है, क्योंकि कुछ स्पेशल एलिजिबिलिटी होती है, बीएड वगैरह मांग लेते हैं, प्राथमिक में डीएलएड लगता है और सी टेट, UP टेट, तो थोड़ा सा ज़रूर यहाँ पर कंपटीशन कम हो जाता है। छात्रों को इंतज़ार है भर्तियों का, अन्य भर्तियों के साथ शिक्षक भर्तियों का भी। देख सकते हैं नियुक्तियों में देरी पर योगी सख्त, कहा सभी विभागों में जल्द भरे जाएं खाली पद। सीएम ने मांगा पदों का ब्यौरा, बोले देरी में केवल बैकलॉग बढ़ता है और युवाओं को अपनी योग्यता के अनुरूप अवसर नहीं मिलता है। तो देखते हैं दोस्तों क्या सरकार करती है। अभी समय है लोकसभा चुनाव में, सरकार चाहे तो अभी बहुत कुछ हो सकता है। जो भी जानकारी होगी मैं आपको जरूर सूचना दूंगा। आप हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहें। Thanks for watching.